Hello students, welcome to M S classes. आज हमारी टीम आप लोगों के लिए एक और वीडियो लेकर आ चुकी है जिसका हेडिंग है Urdu Guldasta class six chapter number six kachuwa aur talaab। ये NCERT class 6 का सेकंड उर्दू बुक उर्दू guldasta का चैप्टर नंबर 6 का सोल्यूशन है। चैप्टर नंबर 6 के अंदर जो भी क्वेश्चन आंसर दिया गया था उसको इस चैप्टर में हल किया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल दिया गया है, शेर ने तमाम जानवरों को क्यों जमा किया? इसका जवाब है, पानी की कमी की वजह से जानवरों को मरते देखकर शेर ने तमाम जानवरों को एक जगह जमा किया ताकि तमाम जानवर मिलकर कोई ऐसी तरकीब निकाले जिससे पानी का मसला हल हो जाए और जानवर प्यास की वजह से मरने से बच जाएं। सवाल नंबर 2 है, जानवरों ने पानी जमा करने का कौन सा तरीका अपनाया? इसका जवाब है, तमाम जानवरों के दरमियान ये बात सामने आई कि पानी जमा करने का सबसे आसान तरीका यह है कि तमाम जानवर मिलकर एक बड़ा सा तालाब खोदें। बारिश के मौसम में तालाब भर जाया करेगा और इस तरह से पानी की कमी दूर हो जाएगी। सवाल नंबर 3 है, तालाब की खुदाई किस तरह हुई? इसका जवाब है, तमाम जानवरों के दरमियान ये बात तय हुई कि तालाब की खुदाई कल से शुरू हो जाएगा। सबसे पहले जंगल के राजा इस काम को शुरू करेगा, फिर बारी-बारी तमाम जानवर उसमें हिस्सा लेंगे और आखिर में गीदड़ इसको पूरा करेगा। जब काम ख़त्म होने को आया तो गीदड़ कहीं नज़र नहीं आया। बिल आखिर गीदड़ का इंतज़ार न करके तालाब की खुदाई को पूरा किया गया। सवाल नंबर 4 है, गीदड़ ने तालाब से पानी पीने का क्या तरीका इख्तियार किया? इसका जवाब है, गीदड़ रोज़ाना सुबह उठकर दूसरे जानवरों के पहुंचने से पहले तालाब पहुंचकर खूब जी भर के पानी पीता था। सवाल नंबर 5 है, कछुए ने गीदड़ को किस तरह पकड़ा? इसका जवाब है, गीदड़ को पकड़ने के लिए kachuwa अपनी कमर पर मोम का लेप लगवाकर सारी रात तालाब के किनारे बैठकर चोर का इंतज़ार करने लगा। पूरी रात इंतज़ार के बाद सुबह के करीब उसे झाड़ियों में से खड़खड़ाहट की आवाज़ सुनाई दी। kachuwa जल्दी से तालाब के किनारे खिसक कर पत्थर की मानिंद बेहिस होकर बैठ गया। गीदड़ मामूल के मुताबिक तालाब के पास गया। तालाब के किनारे उसे एक खूबसूरत पत्थर पड़ा हुआ दिखाई दिया, जो कि असल में kachuwa था। गीदड़ ने सोचा कि इस खूबसूरत पत्थर पर पांव रखकर पानी पीने में बहुत मज़ा आएगा। चुनांचे उसने अपना अगला दोनों पांव पत्थर पर रख दिया और गर्दन झुकाकर पानी पीने लगा। सर उठाकर जब वो वहां से चलना चाहा, लेकिन उसके दोनों पांव उस पत्थर में जम गए थे। गीदड़ ने चिल्लाकर कहा, मेरे साथ ये धोखा हुआ है। इस तरीके से kachuwa गीदड़ को पकड़ने में कामयाब हो गया। सवाल नंबर सिक्स है, गीदड़ को क्या सज़ा दी गई? इसका जवाब है, गीदड़ को सज़ाए मौत दी गई थी, लेकिन वो चालाकी से अपनी जान बचाकर निकल गया। स्टूडेंट्स, अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिए और बने रहिए हमारे चैनल पर अगले वीडियो के लिए।